हेलो स्टूडेंट, आप सभी का एक बार से फिर से स्वागत है मेरे channel GK with RD sir. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं जी जैनिज़्म के बारे में। इससे पहले मैंने Indus valley civilisation, Vedic civilisation और महाजनपद के बारे में आपको टीच कर चुका हूँ। उसके लेक्चर्स जिस स्टूडेंट्स ने नहीं देखे प्लीज़ अपनी कंटिन्यूटी बनाए रखें और इस लेक्चर को अपनी स्टोरी टेलिंग के रूप में समझें। वैदिक सिविलाइजेशन को समझना बहुत ज़रूरी है। इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे जैनिज़्म का जो ओरिजिन है ये किस रीज़न से होता है, क्योंकि जो जैनिज़्म, जो वैदिक सिविलाइजेशन आप, आप उसमें पढ़ते हो, इसके अंदर क्या था जी, हिंदू से जो लोग थे, हिंदू धर्म था, इसके अंदर बहुत सारी बुराइयां आई थी। इस बुराइयों को दूर करने के लिए जब भी किसी धर्म के अंदर बुराइयां आती हैं तो नए धर्मों का जन्म हो जाता है। और नए धर्म कौन से थे दो उस टाइम पे, वो थे जी जैनिज़्म और बुद्धिज़्म। ये हम बात कर रहे हैं छः छः बीसी की नज़दीक की बात, मतलब ईसा मसीह के 600 साल पहले इन दोनों धर्म, जन धर्मों का जन्म हुआ था। तो आइए जी हम इस अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। जो स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं वो जी इस चैनल को, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अपने स्टूडेंट्स फ्रेंड्स के साथ। और इसी चैनल के नीचे अगर आपको कोई इंप्रूवमेंट चाहिए तो कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे जी क्या इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। उसके बाद अपना लेक्चर हम अपना लेक्चर स्टार्ट कर लेते हैं। ठीक है जी, आइए अपनी लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ से आपको लेक्चर पढ़ रहा हूँ और अपनी जो बुक है आप अपने साथ लेके बैठें ताकि जो इन्फॉर्मेशन आपको एक्स्ट्रा में मिलती है उसको ज़रूर लिखें। आइए जी जैनिज़्म के बारे में देखते हैं। जैनिज़्म के बारे में आपको क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाएगा। सबसे पहले जैन, जो जैन धर्म था इसके अंदर जैसे हर धर्म के अंदर गुरु होते हैं, पीर पैगंबर होते हैं, इसी तरह से जैन धर्म के अंदर जी हुए थे तीर्थंकर। तीर्थंकर वर्ड आप सुनोगे, तीर्थंकर वर्ड का मतलब होता है कि इनके गुरुओं को हम तीर्थंकर बोलते हैं। और जैनिज़्म के अंदर जी अब तक के इतिहास के अंदर 24 गुरु हुए हैं, इनके तीर्थंकर 24 हुए हैं, जिनमें से पहले दो तीन जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और लास्ट वाले महावीर स्वामी जी जिनके बारे में हम पढ़ेंगे वो ज़रूरी हैं। तो इसके बाद ये धर्म डिवाइड हो गया, दो भागों में डिवाइड हो जाता है, तो इसको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आइए जी हम अपने लेक्चर को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो अब जैन धर्म के जो संस्थापक थे वो उनका जो पहले तीर्थंकर थे उनका नाम था ऋषभदेव। सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जैन धर्म के संस्थापक कौन है, ऋषभदेव थे। अच्छा, उसके बाद जैन धर्म के तेईसवें जो तीर्थंकर थे उनका नाम था पार्श्वनाथ, जो कि कांशी, आपको मैंने बताया कि पिछले जनपद आपने पढ़े हैं सोलह जनपद, उसमें था एक कांशी महाजनपद, उसमें से एक, क्योंकि कांशी जो जनपद था उसमें से एक वंश था जिसका नाम था इवा इक्ष्वाकु वंश के राजा थे, अश्वसेन के पुत्र थे ये, ठीक है जी। तो मतलब एक बड़े घराने से जो एक लड़का होता है वो इस धर्म को अपनाता है, क्योंकि जब ये सोलह जनपद आप जब स्टडी करते हो इसको और डिटेल में जब मैं कभी नॉलेज बेस पे ये वीडियो अपलोड करूंगा कि ये जो लोग होते हैं नए धर्मों को, क्योंकि हिंदू धर्म की बुराइयों से तंग आकर इन्होंने नए धर्मों को ज्वाइन किया था ताकि नए धर्म में ये ईजी से अपनी लाइफ को जी सकें और आपको इतने जो यज्ञ वगैरह करने होते हैं उनसे बच सकें। तो ये बुराइयां थी, तो ये चीज़ों को दूर किया गया था जैन धर्म के अंदर। ये कोई चीज़ आपको जैन धर्म के अंदर नहीं मिलेगी, ठीक है जी। उसके बाद जो ये पार्श्वनाथ थे, इन्होंने तीस वर्ष की आयु में सन्यासी जीवन को स्वीकार किया था। तीस वर्ष की आयु थी और इन्होंने जो शिक्षा दी थी, जब इनको ज्ञान प्राप्त होता है तो इन्होंने क्या शिक्षा दी थी जी? हिंसा ना करें, सदा सत्य बोलें, चोरी ना करें और संपत्ति ना रखें। ये सारे जी आपको दुखों के कारण है। अगर आप हिंसा करोगे तब भी आपको दुख आएगा, जब आप आप सत, अगर आप झूठ बोलोगे तब भी दुख आना है। तो इसीलिए कहते हैं कि सदा सत्य बोलें, चोरी ना करें और संपत्ति सबसे बड़ा। आज के टाइम पे भी आप देखते हो कितने स्नैचिस के केस आते हैं कि ये उन्होंने चैन छीन ली या ये जो होते हैं वो हमारा कारण है कि संपत्ति का। तो ये जैन धर्म ये बताता है कि संपत्ति आपको नहीं रखनी चाहिए। उसके बाद महावीर स्वामी होते हैं जी आपके, ये याद रखना कि चार शिक्षाएं आप पढ़ चुके हो, चार शिक्षाएं ये हैं। तो महावीर स्वामी जी भी अपनी शिक्षा इसके अंदर अपनी इनपुट देंगे और उसके बाद ये शिक्षाएं हम आगे पढ़ते हैं जी, ठीक है जी। तो महावीर स्वामी होते हैं चौबीसवें तीर्थंकर, चौबीसवें नंबर पे सबसे लास्ट तीर्थंकर थे। इनका जन्म जी पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व, मैंने बताया था कि ईसा मसीह के जन्म से 540 साल पहले इनका जन्म हुआ था। इसको बीसी बोलते हैं, बिफोर the Christ. इनके जन्म से पहले का टाइम में 600 साल पहले, ईसा मसीह से मतलब 600 साल पहले महावीर स्वामी जी का जन्म हो चुका था। कहाँ पे जी? वैशाली। मैंने बताया था मगध साम्राज्य जो है, मगध जनपद था, वहाँ की राजधानी थी, एक टाइम इन्होंने बनाई थी, जो वजी जनपद था, जिसको मैंने बताया था कि बहुत टफ था इसको हराना। तो इसके बारे में फिर कभी हम नॉलेज बेस्ड डिटेल में बात करेंगे। तो इसके एक राजा की राजधानी थी वैशाली, ठीक है जी। तो इस वैशाली के कुंडग्राम में एक यहाँ पे जन्म होता है इस महावीर स्वामी जो इतनी बड़ी शख्सियत थे, और इनके पिता का नाम था जी सिद्धांत। ये एक घातक कुल के एक सरदार थे। उसके बाद इनकी जो माता का नाम है वो था जी त्रिशला और लिच्छवी, जो कि चेटक के राजा, लिच्छवी के राजा चेटक की बहन थी, ठीक है जी। अब ये आपने याद रखना है। अब जो यहाँ पे आप सिद्धांत का नाम पढ़ रहे हो तो वो जब आप बुद्धिज़्म पढ़ोगे तो उसमें उनके बचपन का नाम होगा, ठीक है जी। तो यहाँ पे इनके फादर का नाम है जो त्रिशला, यहाँ पे इनके माता जी हैं वो यहाँ पे उनके बुद्धिज्म में वो अपनी घरवाली होंगी। तो इस तरह से ये कन्फ्यूज़न होता हो जाता है, ठीक है जी। तो ये आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखना, जो महावीर की पत्नी का नाम था यशोदा, और इनकी एक पति जो इनकी पति थी उनकी एक पुत्री भी थी जिनका नाम था अनोजा, जिसको अनोजा प्रियदर्शनी के नाम से भी जाना जाता है। तो उसके बाद हम बात करते हैं जी महावीर स्वामी के बचपन का नाम था वर्धमान। आप अपने एक इंडस्ट्री का नाम सुना होगा वर्धमान टेक्सटाइल्स के नाम से, तो वो अक्सर इन इनके नाम पे ही रखते हैं, ठीक है जी। तो इनकी पुत्री का नाम मैंने आपको बता ही दिया है। अच्छा, तीस वर्ष की आयु में माता पिता की मृत्यु के पश्चात अपने बड़े भाई नंदीवर्धन से अनुमति लेकर ये क्या कर, कर, क्या करते हैं जी, अनुमति लेकर जंगलों में निवास करते हैं और यहाँ पे सन्यासी जीवन को धारण करते हैं। तो ये था, इनको पूरे बारह साल कठिन तपस्या करने के बाद इनको अपने ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। वो भी कहाँ पे हुई थी, जाम्बिक नामक एक प्लेस है जहाँ पे त्रिजुपालिका नदी है, पर उसके वक्त उसके साल के वृक्ष के नीचे इनको तपस्या करते हुए पूर्ण ज्ञान का बोध हुआ था और उसी समय से इनको जिन बोला जाता है। जिन होता है जी ऐसा पर्सन जिसके सभी मस्तिष्क की सभी बॉडी की सभी ज्ञान इंद्रियों के ऊपर जिसका पूरा कंट्रोल होता है, उस बंदे को हम जिन बोलते हैं। तो इसीलिए इसको जिन को विजेता बोलते हैं। इनको अहुत्र भी बोला जाता है क्योंकि जब इनको ज्ञान प्राप्त हुआ तो इनको लोग पूजने लगे, क्योंकि आपको पता है जब किसी को नॉलेज ज़्यादा आ जाती है तो लोग उनका नॉलेज का सत्कार करते हैं लोग, ठीक है जी। आप नॉलेज से किसी भी बंदे को झुका सकते हो। उसके बाद निग्रंथ, और ये क्या थे जी, इन्होंने जो काले कपड़े पहनने स्टार्ट किए, इनके जो लोग थे काले कपड़े पहनते थे, इसके जो अनुयायी थे इनको निग्रंथ बोला जाता था। उसके बाद हम बात करते हैं महावीर स्वामी ने अपना पहला उपदेश प्राकृतिक लैंग्वेज या अग अग्र जिसको बोलते हैं जी अग्र मागधी लैंग्वेज थी, जिसको आपने याद रखना है यहाँ पे प्राकृतिक लैंग्वेज, ठीक है जी, इसमें अपना उपदेश दिया था इन्होंने पहला। उसके बाद आप बात करते हैं महावीर ने अपने प्रथम अनुयायी, अपने जो प्रियदर्शनी इनकी जो बेटी थी उनके जो घर वाले थे जिनका नाम था जा ये जामिल, उनको ही इन्होंने अपना पहला अनुयायी बनाया था, ठीक है जी। उसके बाद अब इन्होंने जो प्रथम जैन भिक्षु, तो ये कौन बनी थी इनकी, क्योंकि इनके पहले जैन भिक्षु तो इनके जो जमाई थे वो बने थे। बाद में इसके जो प्रथम जो लड़की जो बनी थी भिक्षुनी, उन वो कौन थे जी, नरेश दंदी वाहन की बेटी चंपा इनकी जो पहली भिक्षुनी बनती है, ठीक है जी, इसकी अनुयायी बनती है। उसके बाद महावीर ने अपने शिष्यों को, जब इनके लास्ट टाइम पे महावीर की डेथ होने वाली होती है, तकरीबन ये सत्तर से अस्सी साल की जीवन का व्यतीत करते हैं और पूरे समाज में ये पूरे सो हिंदू धर्म की बुराइयों को जड़ से ख़त्म करने की बात करते हैं और अपने धर्म को फैलाते हैं, तो अपने उपचारों को लोगों में पहुंचा रहे हैं। तो जो शिक्षा दे रहे थे, तो ये जब अपने लास्ट के टाइम पे थे तो इन्होंने क्या किया जी, अपने उपचारों को लोगों तक पहुंचाने के लिए ग्यारह अपने जो शिष्यों को ग्यारह गंधरों के अंदर विभाजित कर दिया था, ताकि जैसे आपने सिखिज्म के अंदर पढ़ा होगा मंजी सिस्टम, तो उसी तरह से ये था इनका गंधार गंधर सिस्टम, ठीक है जी। तो इन ये जो आपको गंधर वर्ड है ये आपका पेपर में आता था कि जो गंधर वर्ड है ये कौन से रिलीजन से बिलोंग करता है, तो गंधर्व जो वर्ड है ये आपका जैनिज्म से बिलोंग करता है। उसके बाद आर्य आर्य सुधर्मा अकेला, देखो जी, एक जो इसके ग्यारह गंधर्वों में एक ही गंधर्वा थे जो अकेले गंधर्वा थे जो महावीर की मृत्यु के समय भी जीवित रहा। अब बात क्या है जी, बारह इन, क्योंकि महावीर स्वामी एक जगह पे अपना उपदेश दे सकते हैं, पर इन्होंने तो पूरे समाज में, पूरे वर्ल्ड में फैलना था, तो इन्होंने अपने पूरे गंधर्वों की संख्या ग्यारह की थी, तो इन्होंने अलग अलग दिशाओं में सभी को भेजा। पर एक गंधर्व था, जब इनका महावीर स्वामी जी का अंतिम समय नज़दीक था, तो एक गंधर्व जिसका नाम था आर्य सुधर्मा, जो इसके पास था, और इन्होंने जो ही इनके ही उपदेशक थे मेन, जो इसका प्रथम उपदेशक बना, ठीक है जी। उसके बाद लगभग 300 ईसा पूर्व जब इनकी डेथ डेथ हो जाती है, उसके जब जैन धर्म की डेथ हो जाती है तो गंधर्वों में बट बट जाता है। तो होता क्या है जी, तो ये जो जैनिज्म है 300 ईसा पूर्व में मगध में, अब जो मगध जनपद है, 16 जनपद को हरा के मगध जनपद क्या हो चुका है जी, एक बड़ा बहुत शक्तिशाली साम्राज्य बन चुका है। तो इसमें से कई लोग ऐसे होते हैं कि इनमें से बहुत अच्छे अच्छे लेवल के राजा आते हैं। जब जो इस लेवल में कई राजा अच्छे नहीं रहते हैं तो क्या होता है जी, वहाँ पे अकाल पड़ने स्टार्ट हो जाते हैं। शासन व्यवस्था, उनकी पॉलिटी सिस्टम, उनका कल्चर और ये सारा कंट्रोल जो एक अच्छा राजा ना हो वो कंट्रोल नहीं कर सकता। तो क्या होता है, कई काफ़ी चीज़ें जो स्टेट होता है इसको लोगों को झेलनी पड़ती हैं। तो इसी तरह से बारह वर्षों का अकाल पड़ता है मगध के टाइम में तीन सौ ईसा पूर्व। कहते हैं जी जब ईसा मसीह के 300 ईसा पूर्व यहाँ पे मगध में 12 साल का काल पड़ता है। इस टाइम पे क्या होता है जी, भद्रबाहु, नेक्स्ट देखते हैं जी। तो जो भद्रबाहु होता है क्या करता है जी, अपने साथ अपने शिष्यों को लेके कर्नाटक की तरफ चला जाता है। क्योंकि जो भद्रबाहु और स्थूल भद्र ये दो पर्सन थे जैनिज्म के जो उपदेशक थे। तो ये क्या होते हैं जी, ये जो भद्रबाहु कहता है कि मैं यहाँ पे नहीं रह सकता हूँ क्योंकि मैं अपने शिष्यों को यहाँ पे मरते हुए नहीं देख सकता, क्योंकि अगर हम हमारी जान ही नहीं बची तो हम क्या करेंगे। तो ये क्या करते हैं जी, कर्नाटका के अंदर एक जगह है जी, यहाँ पे श्रवण बेलगोला, श्रवण बेलगोला वहाँ पे भी ये चले जाते हैं। और कुछ जो स्थूल भद्र था ये क्या करता है जी, ये अपने शिष्यों के जो शिष्य होते हैं ये अपने शिष्यों के साथ यहीं पे मगध में रहता है। तो क्या होता है जी, काफ़ी टाइम के बाद जब सारी स्थिति कंट्रोल मगध में कंट्रोल हो जा, हो जाता है तो भद्रबाहु फिर वापस लौटता है और यहाँ पे मगध के साधुओं के साथ फिर जो यहाँ पे स्थूल भद्र के जो शिष्य थे इनके साथ इनकी आपस में बहस हो जाती है। और बहस इस बात होने के कारण तो ये जो जैन धर्म होता है यहाँ से दो भागों में डिवाइड हो जाता है। तो ये एक तो था जी भद्रबाहु और एक का जो धर्म था और एक था स्थूल भद्र। तो जो भद्रबाहु था तो ये देखो जी यहाँ पे एक तो बन जाते हैं श्वेतांबर और एक बनते हैं दिगंबर, दो संप्रदायों में बढ़ जाता है। तो स्थूल भद्र क्या थे, श्वेत कपड़े पहनने वाले। तो स्थूल भद्र ने सफेद कपड़े डालने स्टार्ट कर लिए थे उनके मतों ने। तो उसके बाद जो भद्रबाहु था जो भाग गया था वो दिगंबर, वो नंगन कपड़े पहनते थे, वो नंगे रहते थे साधु, नंगे साधु का आपने एक टेम्पल का नाम सुना होगा, आपने माउंट अरावली पर्वत में माउंट आबू के पास दिलवाड़ा टेम्पल के बारे में सुना होगा। ये नंगे साधुओं का जैनिज्म का सबसे बड़ा टेम्पल है। आपने एक क्वेश्चन आपको ध्यान में रखना है। I hope कि आपको इतना समझ आ गया आ गया होगा। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट पे। देखो जी, इसके जो नेक्स्ट लेक्चर में मैं इससे पार्ट सेकंड के अंदर फिर और डिटेल में डिस्कस करूंगा। आज के लिए इतना बहुत है जी। इस जैन Jainism के अंदर काफ़ी चीज़ें आपको सीखने को मिली होंगी। प्लीज़ स्टूडेंट क्या करें जी, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव ज़रूर दें। अगर आपको वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताएं और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। सब्सक्राइब करें इस चैनल को। Thank you for watching. Happy learning to all.